Brought you by Candid.
Redness, irritation, sweat rash और फंगल इन्फेक्शन जैसे चार स्किन प्रॉब्लम्स का एक एक्सपर्ट सोल्यूशन। अब रहो अनस्टॉपेबल Candid Dusting Powder के साथ। डॉक्टर्स का सुझाया नंबर वन ब्रांड।
देश की बड़ी अदालतों यानी High Courts में जजों की कमी है और ये खबर बताने के पहले हम आपको कुछ आंकड़े स्क्रीन पर दिखाना चाहते हैं। देश के Supreme Court में कितने केस पेंडिंग हैं? अस्सी हजार पाँच सौ इक्यानवे। देश के तमाम High Court में कितने केस पेंडिंग हैं? साठ लाख बहत्तर हजार सात सौ उनतीस। इन साठ लाख में से लगभग पैंतालीस लाख केस ऐसे हैं जो बस बीते एक साल से पेंडिंग हैं। अब सामान्य ज्ञान का प्रश्न, इतने केसेस का निस्तारण कैसे होगा? जाहिर सी बात है केसों की सुनवाई और सुनवाई के ऑर्डर के बाद। और कोर्ट का ऑर्डर कौन देंगे? जज। और देश में जजों की स्थिति यह है कि Supreme Court में कुल पोस्ट हैं चौंतीस जजेस की, दो खाली हैं। High Court में कुल एक हज़ार एक सौ चौहत्तर जजों की कुर्सियां हैं, खाली हैं तीन सौ चालीस। Supreme Court में तो कमी एक बार की कम लगती है, लेकिन High Court में देखें तो साफ तौर पर पता चलता है कि जजों की स्ट्रेंथ ही पूरी नहीं है। अब इसी संख्या को पूरा करने के लिए Supreme Court का collegium लगातार जजों के नाम केंद्र सरकार के पास भेज रहा है, पर केंद्र सरकार समय से एक्शन नहीं ले रही और अब इसी बात को लेकर Supreme Court और सरकार में फिर से झगड़ा हो गया। सरकार के सबसे बड़े वकील यानी अटॉर्नी जनरल आर वेंकटरमनी को सुप्रीम के कोर्ट के जस्टिस Sanjay Kishan Kaul और जस्टिस Sudhanshu Dhulia की बेंच ने जमकर सुनाया। कहा कि सरकार की देर की वजह से बहुत सारा फ्रेश टैलेंट अदालतों में जजेस की कुर्सी तक नहीं पहुंच पा रहा है। एक संस्था है एडवोकेट्स एसोसिएशन ऑफ बेंगलुरु, इसने एक याचिका Supreme Court में दायर की। इसमें कहा गया कि Supreme Court केंद्र सरकार के खिलाफ अदालत की अवमानना का केस चलाए। वजह बताई, सरकार जजों की नियुक्ति में देर कर रही है और इसी मामले में कोर्ट में छब्बीस सितंबर को सुनवाई हुई। ये जो दो जस्टिस हैं इनकी बेंच में सरकार इस केस में एक पार्टी है, तो सरकार के वकील को कोर्ट में खड़ा होकर सुनना पड़ा। द हिंदू अखबार की खबर के मुताबिक Supreme Court ने कहा कि हमने इतने नामों को चुनकर सरकार के पास भेजा, वो लोग लॉ की प्रैक्टिस छोड़कर बेंच से जुड़ना चाह रहे हैं, लेकिन सरकार नामों की छटनी में व्यस्त है। कोर्ट ने आगे कहा कि सरकार किसी एक नाम के ऊपर किसी दूसरे नाम को प्रेफर कर रही है, ऐसा करने का कारण भी किसी को नहीं मालूम। ऐसे में जो लोग जजेस की बेंच ज्वाइन करना चाहते हैं वो सरकार की देरी का शिकार हो रहे हैं। इसके बाद जस्टिस कौल और जस्टिस धूलिया ने कहा कि सरकार की इस देर की वजह से कुछ लोगों ने संभावित जज की लिस्ट से अपने नाम वापस ले लिए हैं। उन्होंने कहा कि जुडिशरी ने अच्छा टैलेंट खोया है, लोग अच्छे इसमें आना नहीं चाह रहे हैं उतनी संख्या में। आगे बढ़ने के पहले समझ लेते हैं फिर से कि देश में जजों की नियुक्ति कैसे होती है High Court और Supreme Court में। अभी का जो कायदा है, Supreme Court High Court के सीनियर जजों का समूह आपसी सलाह मशवरे के बाद सरकार को कुछ नाम भेजता है। इन नामों को अलग अलग कोर्ट में जज के रूप में नियुक्त करने की सिफारिश की जाती है। फिर कानून मंत्रालय की ओर से इन नामों को अमूमन वेटिंग के बाद अप्रूव कर दिया जाता है, नियुक्ति हो जाती है। अब ये बात भी है कि समय समय पर इस कॉलेजियम सिस्टम के द्वारा जज बनाने की व्यवस्था को बदलने की बात हुई है। सरकार को लगता है कि जज मनमाने ढंग से आगे के जजेस की नियुक्ति कर रहे हैं। इस फैसले में सभी सरकारों को लगता रहा है कि उनका भी एक मत होना चाहिए। अब लौटते हैं खबर पर। कोर्ट में चल रही बहस, सरकार पर आरोप मौजूदा कि वो कॉलेजियम द्वारा भेजे ताज़ा नामों पर देर कर रही है। कितनी देर? खबरों के मुताबिक Supreme Court ने सत्तर लोगों के नाम नवंबर 2022 में सरकार को भेजे थे। ये नवंबर 2022 की बात है, अब क्या है, सितंबर 2023, यानी 11 महीनों की देर Narendra Modi सरकार ने कर दी है। Supreme Court ने सरकार से यह भी कहा कि अगर आपको High Court collegium से नाम मिलते हैं तो बेसिक काम यह है कि आप उन्हें Supreme Court के कोलेजियम भेज दें ताकि विचार हो सके। इसके बाद कोर्ट ने सरकार से कहा कि आपने इतना बेसिक काम तक नहीं किया, केवल नई नियुक्ति में ही ढिलाई नहीं बरती, ट्रांसफर में भी ऐसा हुआ। 26 लोगों के ट्रांसफर का कागज पत्तर भेजा था लेकिन उस पर भी काम नहीं किया। इस पर Narendra Modi सरकार के वकील का क्या जवाब रहा? अटॉर्नी जनरल आर वेंकटरमनी ने कहा कि उन्हें इस बारे में और जानकारी जुटाने के लिए एक हफ्ते का वक्त चाहिए। सुनवाई की अगली तारीख मुकर्रर हुई 9 अक्टूबर 2023, लेकिन अपनी किताब में अगली तारीख लिखते हुए जजेस ने एक बात और साफ शब्दों में कही, आपने समय मांगा है इसलिए मैं कुछ नहीं कह रहा, लेकिन अगली बार बहुत कुछ कहूंगा। अब ये प्रैक्टिस कितनी ज़रूरी है, कितनी जल्दी होनी चाहिए, एक उदाहरण से समझिए। Manipur का उदाहरण है। इस साल फरवरी में Manipur High Court के जज एम वी मुरलीधरन को High Court का एक्टिंग चीफ जस्टिस नियुक्त किया गया, कार्यकारी नियुक्ति के कुछ महीनों बाद जस्टिस मुरलीधरन ने एक आदेश पास किया जिसमें मैतेई समुदाय को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने को लेकर उचित सर्वे और कार्रवाई की बात कही। आदेश के सामने आने के बाद Manipur में हिंसा शुरू हुई। कुकी और मैतेई एक दूसरे की लाशें गिराने लगे। जब गृह मंत्री अमित शाह Manipur के 3 दिनों के दौरे पर गए थे कुछ महीने पहले, तब भी उन्होंने कोर्ट के इस आदेश की निंदा की थी। आपने सही सुना, गृह मंत्री ने High Court के आदेश की निंदा की थी। बहरहाल ये आदेश पास करने वाले जस्टिस मुरलीधरन थे एक्टिंग चीफ जस्टिस, उन्हें कुर्सी से हटना था, नए जज को बैठना था। लिहाजा जुलाई में Supreme Court Collegium ने Manipur High Court के चीफ जस्टिस के तौर पर दिल्ली High Court के जज सिद्धार्थ मृदुल का नाम भेजा। कोलेजियम के सुझाए नाम को केंद्र सरकार ने Manipur सरकार को भेजा। Manipur सरकार को इसे स्वीकार करना था, फिर फाइल केंद्र के पास आती और नियुक्ति होती। पर कोलेजियम की सिफारिश अभी तक Manipur सरकार और केंद्र सरकार के बीच अटकी है। परमानेंट चीफ जस्टिस की नियुक्ति लटकी है और एक विवादास्पद आदेश पारित करने वाले जज कुर्सी पर बैठे हैं और नए चीफ जस्टिस इंतजार कर रहे हैं। अब आप इस उदाहरण से समझिए बीते दिन Supreme Court में जो हियरिंग हुई उसका महत्व। कोर्ट ने सरकार को कहा, सरकार ने क्या कहा हमने आपको बता दिया। सब जगह समय मांगा जा रहा है।